हम सब कभी न कभी अपनी आपतों को बदलने की बहुत कोशिश करते हैं और नहीं आपके ड्यलप करने की कोशिश करते हैं कुछ पॉमल हैबिट्स हैं जो हर इंसान बदलना चाहता है या अपनाना चाहता है जैसे राग को ब्रेश करना, सुबार जल्दी उठना, योगा करना, आज मैं जिन जाऊंगा, आज मैं हेल्दी गाइट लूँगा लेकिन दो-चार दिन की कोशिश के बाद हम फर्टे थे खंडे पर जाते हैं अपने पहले बात करते हैं दिन की शुदूआत की और उससे पहले बात आए भी रात की अगर हम रात को जल्दी सोएंगे, तभी हम लोग जल्दी उठेंगे ना तो कोशिश करिए, रात को आप साड़े दस, लास्ट ग्यारा बज़े तक सोने की कोशिश करें तभी आप सुबा जल्दी शे बज़े तक उठ पाएंगे और सुबा उठते ही आपको अपने फोन को नहीं देखना है, कुछ लोग तो उठते ही फोन के बजने से हैं, प्रेंट का फोन आ गया या किसी और का फोन आ गया, नौनो दस दस बज़े तक सोई रहते हैं और अपनी फोन की आवाज से ही वो लोग उठते हैं, प्लीज आप आप इस आदत को बदलिए, सुबा उठते ही आपको फोन नहीं देखना है और आपको खुझ से उठना है, हमारे अगर आप अपने सब कॉश्यस माइंड को राग को एक आर्डर करके सोऊगे ना, कि हुझे तीन बज़े उठा देना, उज़े तीन बज़े उठा देना, इसने बज़े उठना चाहते हैं, पांच बज़े, छी बज़े, साथ बज़े, मेरे इसाब से हर इंसान को सुब़े साड़े उठ जाना चाहिए, तो आप उने ब्रें को कमांड दे कर सोईए, कि आप मुझे सुबा शे बज़े या साथ बज़े, जोबी टाइम आपको आपको नहीं देखना है, या तो अपने रूम में, बेड रूम के सामने एक अच्छी सी पिक्चर अपने पेरेंट्स की लगाईए, गौतम भुद्धा की लगाईए, या जिस भी भामान को आप मानती हैं, ओम को मानते हैं, ओम को सारे दुनिया ही मानते हैं, कुछ भी अच पॉजिस माइड को एक इंडिकेशन देगी, कि आज आप खुश हैं, और बहुत जादा फॉज़र के फिल कर रहे हैं, तो आपको सारा दिक पॉजिटिविटी मिलेगी, जल्दी में मत उठिये, है देर हो गई, है अलाराम बजलिया, ये करना है, वो करना है, बीस सेकिंड म सुबै उखिए, अपने नोहों हाथों को देखिये, कि ार्स दिन के गोल को आपने माइन में सेट करिए, आज मुझे ये काम करना है, तुमिश्ट करना है, वो थिस स्कूला मॉझे जाना है, ये कोई नई चीज करनी है, आज अपने आपको कमांड दीजिए, ये कि आपाश ब्रेक्पास्ट ये फोन, ये खाना ये फोन, हमें time का पता ये नहीं चलता उस फोन की scrolling मेरी हमारा डाई भीच जाता फिर भागते भागते तो चीज़ों को खाते हैं बढ़ते भागते आगे ड्राइब में हम केर लेस्नेस हो जाएंगे बस हमें जल्दी पोचना है तो प्लीज तुबे के दो गण्टे उस पोन को अपने से दूर रखी और अपना इक ताइम टेवर डिसाइड करिए अगर आपने किसी को टाइम दिया है बारा बजे मिलने का य अगर आपको लाइफ में सबसेस होना तो आपके लिए बारा का मतलब ग्यारा बज़ के पच्वन मिनट होना चाहिए बारा बज़ के पांच दस मिनट नहीं इस रूल को अगर आप अपने जिन्दीगे में उतार लेंगे ना इत्ता अपकी वैल्यू भी होगी और वक्त भी हमेशा आपके साथ चलेगा उसके बाद अगला आप नियम बनाए हमी लाइफ में हैल्डी डाइट का फ्रेंट्स पूरे दिन में आपको एक फ्रूट जूस और से जरूर लेनी चाहिए दो मिल एटलिस आपके हल्दी होने चाहिए एक मिल आप स्किप भी करते हो तो चलेग हेल्दी खाना हमें हमेशा पॉजितिव वाइफ्स देता है और अन हैल्दी खाना मिर्श मसाले वाला तला हुआ पास्ड ये हमें डेटिव आपको डिसाइड करना आपको पॉजिटी विटी चाहिए या नेगिटिविटी चाहिए हां पंदरह दिन में आप खुद को एक द इससे आपका वेट भी मेंटेन रहेगा और माइंड भी मेंटेन रहेगा सच में यह चीजे काम करती है अगर आप इनको अपनी डेली लाइफ में उतार ले तो अब बात करते हैं इससे आगे आप अपने लास्ट वीडियो में आपको बता है आप एक बोल बनाएं और फिर उस गौल को पाने की कोशिश करें आपने गोल तो बना 근데 do corona कि warning किया है करेहां कि जॉब्स जारी है कई विजनिस बंन रहे हैं बढserी कि सिम्की कि पी नई उप मलिये तो आप जो बनारे हैै अब उस घॉल तक कैसे जाना है एक अपना टाइम फेबल बनाएं एक चीज बनाएं के ऐसे ऐसे करके मुझे उस गोल तक पहुचना ही पहुचना है आपने गोल बना लिया आप ये बैठे हैं लेकिन बीच का रास्ता आप कैसे क्रॉस करोगे कुछ ना कुछ रूमून सापको अपने लिए डिसाइड करने प को फोलो करिए जिनों ने अपने आपको यहां से यहां किया है स्ट्रॉबल से कभी भी मढ़ डरिये नीन पूरी लिजे खाना अच्छा कईये और कुछ अच्छी आते अपना है हमेशा अपने पेरेंट्स की रिस्पेक्ट करिए अगर वो कुछ कह रहे हैं आपको तो उनकी कुछ लोगों को क्या होता है उनकी इगो हर्ट होती है कि वाई मी मैं इससे कुछ डिस्कस की पूरी है तो मुझसे चोटा है या इसको तो समझी नहीं हर इनसान का देखने का नजरिया अलग होता है अगर कोई किती साइज भी करता है आपके point of view को तो criticism हो भी हस्ते हस्ते न आप मेरी चोटी चोटी बातों को ध्यान रखिये और अपनी लाइन में अपनाने की कोशिश करिए एक और point बहुत important मैं सद्बुरु जी को follow करते हूं वो यहीं चीजे सिखाते है हमारे को वो कहते है कि दिन में आपको 3-4 गृंटे सीधे बैठ बिट बुल सीधे क्या होता जब आप अपने शरीर की मशीनरी को सीधा ही नहीं रखोगे तो खाना डाइजिस्ट कैसे होगा आपको पता है एक वीट हमारी बाडी में पूरी तल से डाइजिस्ट होने में 16-18 गृंटे लगाता है तो आपको सोचिए रात के 8-9 अपने 2-3 रोटी खाई, सबजी खाई, जो भी आप खाते हैं और उसके बाद थोड़ी थो दोसो कदम चलके आप आके बैठ गे और धम से अपना टीवी देखना स्टार्टी नहीं आप उस तहीं खाना खाने के बाद स्पैशली आपको 10-15 मिनट सीधे बैढना है ताकि खाने का जो जो अपनी जगे पे उसको जान बैठ के खाएं पानी पीए सीधे बैठ के पिये और रिलाक्स हो तो खाना डाइस होने के खाने के आदे घंटे बाद आप रिलाक्स हो ठीक है फ्रेंड्स आप इन चीजों को फोलो करिए होपसो आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा आप जरूर से जरूर इस ची बाई पाय टिक क्या बान दका रएं